So hey learners, welcome back. एक बार इस चार्ट को देखिए और बताइए इस चार्ट में प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम ये है, यहाँ बहुत सारे support and resistance ड्रॉ किए हुए हैं। अगर आप इसी तरह support and resistance को ड्रॉ करोगे तो आप बहुत कंफ्यूज हो सकते हो। फॉर एग्जांपल, सपोज प्राइस यहाँ एक पुल बैक लेता है और इसी सपोर्ट के पास हम बाई करते हैं, तो हम इस चार्ट के अकॉर्डिंग प्रॉफिट कहाँ बुक करेंगे? क्या इस लेवल पर? क्योंकि हमने यहाँ बहुत से लेवल ड्रॉ किए और ये भी एक लेवल है, तो हमने जस्ट यहाँ बाई किया और यहाँ सेल कर दिया, तो क्या ये सही है? बिल्कुल नहीं। बहुत सारे लेवल आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, इसलिए आज के वीडियो में हम देखेंगे कैसे हमें मार्केट कंडीशन के according support and resistance level को इंपॉर्टेंस देना है, कैसे और कहाँ support and resistance लेवल को ड्रॉ करना है, और लास्ट में कुछ ट्रेडिंग स्ट्रैटेजीज को देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, हमें मार्केट कंडीशन के हिसाब से support and resistance को इंपॉर्टेंस देना है, क्योंकि सर्टेन मार्केट कंडीशन के अकॉर्डिंग ये एक दूसरे से ज़्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो यहाँ सपोर्ट ज़्यादा स्ट्रांग होगा। यहाँ देखिए, हमने सपोर्ट लेवल ड्रॉ किया और resistance लेवल ड्रॉ किया। अब आप बताइए, यहाँ सपोर्ट ज़्यादा स्ट्रांग है या resistance? आइए देखते हैं। ये पहला resistance और प्राइस ने इसे ब्रेक कर दिया, ये दूसरा, ये भी ब्रेक हो गया, और ये तीसरा resistance और ये भी ब्रेक हो गया। अब सपोर्ट को देखिए, ये पहला सपोर्ट है, प्राइस ने इसे ब्रेक नहीं किया, ये दूसरा, ये भी ब्रेक नहीं हुआ, और ये तीसरा, और ये भी ब्रेक नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो, एक अप ट्रेंड में जो resistance होता है उसका ब्रेक होना स्वाभाविक है और ये लॉजिकल है, क्योंकि अगर अप ट्रेंड में resistance ब्रेक नहीं होगा तो हमें higher high and higher lows कैसे मिलेगा। So in an up trend support level resistance level से ज़्यादा पावरफुल होता है। उसी तरह डाउन ट्रेंड में resistance सपोर्ट से ज़्यादा पावरफुल होता है। यहाँ देखिए, ये हमारा resistance है और ये सपोर्ट। प्राइस यहाँ सपोर्ट को ब्रेक करता है, फिर यहाँ और फिर यहाँ, बट प्राइस यहाँ resistance को रिस्पेक्ट करता है, उसे ब्रेक नहीं करता, क्योंकि ये स्वाभाविक है। जो सपोर्ट लेवल है उसका डाउन ट्रेंड में ब्रेक होना स्वाभाविक है, तभी हमें lower low and lower highs का फॉर्मेशन मिलेगा, और lower low and lower high का फॉर्मेशन मतलब डाउन ट्रेंड, ये हम सभी को पता है। So in an down trend resistance is more powerful than support. So now the question is, हमें support and resistance level draw कैसे करना है? यहाँ देखिए, मार्केट अभी अप ट्रेंड में है, तो अप ट्रेंड के समय हमें सपोर्ट को ज़्यादा अटेंशन देना है। सो हमें यहाँ सपोर्ट लेवल ड्रॉ करना है। तो इसके लिए हमें मोस्ट रिसेंट स्विंग को देखना होगा। तो ये एक स्विंग पॉइंट है और ये एक स्विंग है और ये भी है। तो हमें रिसेंट के दो स्विंग पॉइंट्स को देखना है, जो ये पॉइंट्स है।
नाउ अब हम रेक्टेंगल बॉक्स के हेल्प से सपोर्ट लेवल को ड्रॉ करेंगे कुछ इस प्रकार। ये रेक्टेंगल टूल आपको टूल बॉक्स के सेक्शन में मिल जाएगा। याद रखिएगा, support and resistance कोई स्ट्रेट लाइन नहीं होता, ये एक जोन होता है, इसलिए हम सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ करने के लिए रेक्टेंगल बॉक्स का यूज़ करते हैं, जिससे हमें मैक्सिमम टच मिलता है। हालांकि आप लाइन का भी यूज़ कर सकते हो, पर फिर भी आपको उसे एक जोन की तरह ट्रीट करना चाहिए, ना कि एक लाइन की तरह। नेक्स्ट, यहाँ भी हमने एक सपोर्ट लेवल ड्रॉ किया इन पॉइंट्स को लेते हुए। नाउ अब इन लेवल्स को देखिए, हमने यहाँ सपोर्ट लेवल क्यों नहीं ड्रॉ किया? फर्स्ट ऑफ ऑल, ये हमारे करंट प्राइस से बहुत दूर है, इतने दूर का लेवल हमारे लिए अभी किसी काम का नहीं है। सेकंड, अगर प्राइस इन लेवल तक पहुंचता है तो क्या हम यहाँ बाई करेंगे? आंसर है नहीं, क्योंकि सपोज अगर प्राइस यहाँ पहुंचता है, इसका मतलब मार्केट अब डाउन ट्रेंड में है और हमें डाउन ट्रेंड में बाइंग को अवॉइड करना है क्योंकि हमें ट्रेंड के साथ ट्रेड करना है। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ मार्केट डाउन ट्रेंड में है, मतलब यहाँ हमें रेजिस्टेंस को ज़्यादा अटेंशन देना है। जब प्राइस रेजिस्टेंस के पास आएगा तो हम price action और कैंडलस्टिक को देखकर ट्रेंड के साथ ट्रेड ले सकते हैं। सो हमें रिसेंट दो स्विंग पॉइंट के बेस पर रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ करना है, तो प्रोबेबली ये हमारा एक रेजिस्टेंस होगा और ये दूसरा। अगेन हमने यहाँ एक जोन मार्क किया, ना कि एक सिंगल लाइन। अब देखिए ये भी रेजिस्टेंस है, पर हमने इन्हें मार्क क्यों नहीं किया? सिंपली ये करंट प्राइस से बहुत दूर है और अगर मार्केट यहाँ तक जाता है, इसका मतलब अब डाउन ट्रेंड एंड हो चुका है और हमें ट्रेंड के साथ ट्रेड करना है। ओके, नाउ यहाँ तक हमने support and resistance ड्रॉ करना सीखा। अब समझते हैं कैसे हमें support and resistance को ट्रेड करना है। ऐसा तो नहीं है प्राइस सपोर्ट को जस्ट हिट करेगा और हम उसके बेस पर ट्रेड ले लेंगे, ऐसा तो नहीं होता। तो इसके लिए हमें काइंड ऑफ कंफर्मेशन चाहिए, मतलब एंट्री ट्रिगर, जिसके लिए हम बहुत से प्राइस पैटर्न का यूज़ कर सकते हैं। पर आज के वीडियो में हम एंट्री ट्रिगर के लिए लॉन्ग विक कैंडल्स का यूज़ करेंगे। इसमें आपको हैमर दिख सकता है, पिन बार दिख सकता है, डोजी दिख सकता है, पर हमारे लिए ये सभी लॉन्ग विक कैंडल है क्योंकि ये सारे पैटर्न सेम तरीके से काम करते हैं। अगर लोअर विक लंबा है, इसका मतलब ये एक बुलिश है। जब मार्केट ओपन होता है तो सेलर्स प्राइस को नीचे लेकर जाते हैं पर सस्टेन नहीं कर पाते। देन फाइनली बायर्स प्राइस को कंट्रोल करते हुए ऊपर लेकर जाते हैं और ओपनिंग के आसपास क्लोजिंग देते हैं। So at the end of these type of candles हमें एक बाइंग प्रेशर देखने को मिलता है और इन पैटर्न्स को कभी भी और कहीं भी नहीं देखना, इन्हें हमें सपोर्ट या डिमांड लेवल के पास देखना है। नेक्स्ट, अगर कैंडल का अपर विक लंबा है और बॉडी छोटा है और लोअर विक ना के बराबर है तो ये एक बेरिश कैंडलस्टिक है। मार्केट के ओपन होते ही बायर्स प्राइस को ऊपर लेकर जाते हैं पर सस्टेन नहीं कर पाते। देन फाइनली सेलर्स उस टाइम पीरियड में डोमिनेट करते हुए प्राइस को नीचे लेकर आते हैं और क्लोजिंग देते हैं। So at the end of these type of candles हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है और इस प्रकार के कैंडल्स को हमें रेजिस्टेंस लेवल या सप्लाई जोन के पास इंपॉर्टेंस देना है। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं।
यहाँ देखिए मार्केट अप ट्रेंड में है। नेक्स्ट यहाँ हमने सपोर्ट लेवल को ड्रॉ किया। नेक्स्ट प्राइस सपोर्ट लेवल को अप्रोच करता है और यहाँ एक long wick bullish candle form करता है। अगर नेक्स्ट कैंडल इसके हाई को ब्रेक करता है तो हम यहाँ ट्रेड ले सकते हैं और अपना स्टॉप लॉस हम इसके लो के थोड़ा नीचे रखेंगे और प्रॉफिट बुकिंग के लिए हम रिसेंट स्विंग पॉइंट का यूज़ करेंगे। सेम उसी तरह आप डाउन ट्रेंड के समय रेजिस्टेंस पर लॉन्ग विक कैंडल के बेस पर ट्रेड ले सकते हो। नाउ अब बात करते हैं रेंज मार्केट का कि अगर करंट टाइम फ्रेम में मार्केट रेंज में है तो क्या हमें सपोर्ट पर बाई करना चाहिए या रेजिस्टेंस पर सेल। देखिए, अगर करंट टाइम फ्रेम में मार्केट रेंज में है तो हमें बिगर टाइम फ्रेम को देखना है। अगर बिगर टाइम फ्रेम में मार्केट अप ट्रेंड में है तो हमें करंट टाइम फ्रेम के रेंजिंग मार्केट में सपोर्ट पर बाइंग ट्रेड्स को फाइंड करना चाहिए, जिसके लिए हम अगेन लॉन्ग विक कैंडल का यूज़ कर सकते हैं। और अगर बिग टाइम फ्रेम में मार्केट डाउन ट्रेंड में है तो हम करंट टाइम फ्रेम के रेंज मार्केट में रेजिस्टेंस के पास सेलिंग अपॉर्चुनिटीज़ को फाइंड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ मार्केट रेंज में है, हम कंफ्यूज्ड हैं, यहाँ रेजिस्टेंस पर सेल करें या सपोर्ट पर लॉन्ग ट्रेड लें। नेक्स्ट हम बिग टाइम फ्रेम को देखते हैं। यहाँ बिग टाइम फ्रेम में मार्केट डाउन ट्रेंड में है, मतलब हमें करंट टाइम फ्रेम में रेजिस्टेंस के पास सेलिंग अपॉर्चुनिटीज़ को फाइंड करना है और इस प्रकार हम बड़े टाइम फ्रेम के ट्रेंड को फॉलो करके ट्रेड ले सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार आप support and resistance को ड्रॉ कर सकते हो और उसके बेस पर ट्रेड ले सकते हो। सो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for your stock journey.